ओम श्री साई नाथाय नमः। बोलो अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज परम ब्रह्म सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। बाबा जी की कृपा से आज हम अध्याय अड़तीस का अध्ययन करेंगे। बाबा की हांडी, नाना साहेब द्वारा देव मूर्ति की उपेक्षा, नैवेद्य वितरण, छाछ का प्रसाद। गत अध्याय में चावड़ी के समारोह का वर्णन किया गया है। अब इस अध्याय में बाबा की हांडी तथा कुछ अन्य विषयों का वर्णन होगा। प्रस्तावना। हे सदगुरु साईं, तुम धन्य हो। हम तुम्हें नमन करते हैं। तुमने विश्व को सुख पहुंचाया और भक्तों का कल्याण किया। तुम उदार हृदय हो, जो भक्तगण तुम्हारे अभय चरण कमलों में अपने को समर्पित कर देते हैं। तुम उनकी सदैव रक्षा एवं उद्धार किया करते हो। भक्तों के कल्याण और परित्राण के निमित्त तुम अवतार लेते हो। ब्रह्म के सांचे में शुद्ध आत्मा रूपी द्रव्य ढाला गया और उसमें से ढलकर जो मूर्ति निकली, वही संतों के संत श्री Sai Baba हैं। साईं स्वयं ही आत्माराम और चिर, चिरानंद धाम है। इस जीवन के समस्त कार्यों को नश्वर जानकर उन्होंने भक्तों को निष्काम और मुक्त किया। बाबा की हांडी। मानव धर्मशास्त्र में भिन्न भिन्न युगों के लिए भिन्न भिन्न साधनाओं का उल्लेख किया गया है। सतयुग में तप, त्रेता में ज्ञान, द्वापर में यज्ञ का उल्लेख किया गया है और कलयुग में दान का विशेष महात्म्य है। सर्व प्रकार के दानों में अन्नदान श्रेष्ठ है। जब मध्यान्ह के समय हमें भोजन की प्राप्ति होती है, तब हम विचलित हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में अन्य प्राणियों के अनुभव अनुभव कर जो किसी भिक्षुक या भूखे को भोजन देता है, वही श्रेष्ठ दानी है। तैत्तिरीय उपनिषद में लिखा है कि अन्न ही ब्रह्म है और उसी से सब प्राणियों की उत्पत्ति होती है तथा उससे ही वे जीवित रहते हैं और मृत्यु के उपरांत उसी में लय भी हो जाते हैं। जब कोई अतिथि दोपहर के समय अपने घर आता है तो हमारा कर्तव्य हो जाता है कि हम उसे अभिनंदन कर भोजन कराएँ। अन्य दान जैसे धन, भूमि और वस्त्र इत्यादि देने में तो पात्रता का विचार करना पड़ता है, परंतु अन्य के लिए विशेष सोच विचार की कोई आवश्यकता नहीं है। दोपहर के समय में कोई भी आपके द्वार पर आए, उसे शीघ्र भोजन कराना हमारा परम कर्तव्य है। प्रथमतः लूले, लंगड़े, अंधे या रुग्ण भिखारियों को फिर उन्हें जो हाथ पैर से स्वस्थ हैं और उन सभी के बाद अपने संबंधियों को भोजन कराना चाहिए। अन्य सभी की अपेक्षा पंगुओं को भोजन कराने का महत्व अधिक है। अन्नदान के बिना अन्य सब प्रकार का दान वैसे ही अपूर्ण है, जैसे कि चंद्रमा बिना तारे, पदक बिना हार, कलश बिना मंदिर, कमल रहित तालाब, भक्ति रहित भजन, सिंदूर रहित सुहागन, मधुर स्वर विहीन गायन, नमक बिना भोजन। जिस प्रकार अन्य भोज्य पदार्थों में दाल उत्तम समझी जाती है, उसी प्रकार समस्त दानों में अन्नदान श्रेष्ठ है। अब देखो कि बाबा किस प्रकार भोजन तैयार करके उसका वितरण किया करते थे।
हम पहले ही उल्लेख कर चुके हैं कि बाबा अल्पाहारी थे और वे थोड़ा बहुत जो भी खाते थे, उन्हें केवल दो घर की भिक्षा से उपलब्ध हो जाया करता था। परंतु जब उनके मन में सभी भक्तों को भोजन कराने की इच्छा होती थी तो प्रारंभ से लेकर अंत तक का संपूर्ण व्यवस्था वे स्वयं किया करते थे। वे किसी पर निर्भर नहीं रहते थे और न ही किसी को इस संबंध में कष्ट दिया करते थे। प्रथमा वे स्वयं बाज़ार जाकर सभी वस्तुएँ, अनाज, आटा, नमक, मिर्ची, जीरा, खोपरा और अन्य मसाले आदि वस्तुएँ नकद दाम देकर खरीद लाया करते थे। यहाँ तक कि पीसने का कार्य भी वे स्वयं ही किया करते थे। मस्जिद के आँगन में ही एक भट्टी बनाकर उसमें अग्नि प्रज्वलित करके हांडी में ठीक नाप से पानी भर देते थे। हांडी दो प्रकार की थी, एक छोटी और दूसरी बड़ी। एक में सौ और दूसरे में पाँच सौ व्यक्तियों का भोजन तैयार हो सकता था। कभी वे मीठे चावल बनाते और कभी मांस मिश्रित चावल पुलाव बनाते थे। कभी कभी दाल और मुटकुले भी बनाते थे। पत्थर के सिल पर महीन मसाला पीस हांडी में डाल देते थे। भोजन रुचिकर बने इसका भी भरसक प्रयत्न करते थे। ज्वार के आटे को पानी में उबालकर उसमें छाछ मिलाकर अम्बिल आमटे बनाते और भोजन के साथ सब भक्तों को समान मात्रा में बांट देते थे। भोजन ठीक बन रहा है या नहीं, यह जानने के लिए वे अपनी कफनी की बाहें ऊपर चढ़ाकर निर्भय हो उबलती हांडी में हाथ डाल देते और उसे चारों ओर घुमाया करते थे। ऐसा करने पर भी उनके हाथ पर कोई जलन का चिन्ह न था, न चेहरे पर कोई पीड़ा की रेखा प्रतीत होती थी। जब भोजन तैयार हो जाता, तब भी मस्जिद से भोजन बर्तन मांगकर मौलवी से फातिहा पढ़ने को कहते थे। फिर वे मसालपति और तात्या पाटिल के प्रसाद का भाग पृथक कर शेष भोजन गरीब और अनाथ लोगों को खिलाकर उन्हें तृप्त करते थे। सचमुच वे लोग धन्य थे। कितना भाग्यशाली थे वो लोग जिन्हें बाबा के हाथ का बना और परोसा हुआ भोजन खाने को प्राप्त हुआ। यहाँ यह कोई शंका कर सकता है कि क्या वे शाकाहारी और मांसाहारी भोज्य पदार्थों को सभी में बांटा करते थे? इसका उत्तर बिल्कुल सीधा और सरल है। जो लोग मांसाहारी थे, उन्हें हांडी में से दिया जाता था तथा शाकाहारियों को उसका स्पर्श तक न होने देते थे। न कभी उन्होंने किसी को मांसाहार का प्रोत्साहन दिया और न ही किसी की आंतरिक इच्छा थी कि किसी को इसका सेवन की आदत लगे। यह एक अति पुरातन अनुभूत नियम है कि जब गुरुदेव प्रसाद वितरण कर रहे हों, तब यदि शिष्य उसके ग्रहण करने में शंकित हो जाए तो उसका अध्यापतन हो जाता है। यह अनुभव करने के लिए कि शिष्यगण इस नियम का किस अंश तक पालन करते हैं, वे कभी कभी परीक्षा भी लिया करते थे। उदाहरण के लिए, एक दिन एकादशी के बाद का दादा केलकर से पूछकर कुछ रुपए देकर कहा कि जाओ कुछ मांस खरीद लाओ। दादा केलकर पूरे कर्मकांडी थे और प्रायः सभी नियमों का जीवन में पालन किया करते थे। उनकी यह दृढ़ भावना थी कि द्रव्य, अन्न और वस्त्र इत्यादि गुरु को भेंट करना पर्याप्त नहीं है, केवल उनकी आज्ञा ही शीघ्र कार्यान्वित करने से वे प्रसन्न हो जाते हैं। यही उनकी दक्षिणा है। दादा शीघ्र कपड़े पहनकर एक थैला लेकर बाज़ार के लिए उद्धत हुए। तब बाबा ने उन्हें लौटा दिया और कहा कि तुम न जाओ, अन्य किसी को भेज दो। दादा ने अपने नौकर पांडु को इस कार्य के निमित्त भेजा। उसको जाता देखकर बाबा ने उसे भी वापस बुलाने को कहा।
और कहा कि यह कार्यक्रम स्थगित कर दो। ऐसे एक अन्य अवसर पर उन्होंने दादा से कहा कि देखो तो नमकीन पुलाव कैसा पका है। दादा ने यूँ ही मुँह देखी कर कह दिया कि अच्छा है। तब वे कहने लगे कि तुमने न तो अपनी आँखों से देखा और न जीवा से स्वाद लिया, फिर तुमने कैसे कह दिया कि उत्तम बना है? थोड़ा ढक्कन हटाकर तो देखो। बाबा ने दादा की बाह पकड़कर और बलपूर्वक बर्तन में डालकर हाथ बोला, थोड़ा सा इसमें से निकालो और अपना कट्टरपन छोड़कर चख दो। जब माँ का सच्चा प्रेम बच्चे पर उमड़ आता है, तब माँ उसे चिकोटी भरती है, परंतु उसका चिल्लाना या रोना देखकर वह उसे अपने हृदय से भी लगाती है। इसी प्रकार बाबा ने सात्विक मातृ प्रेम के वश हो दादा का इस प्रकार हाथ पकड़ा। यथार्थ में कोई भी संत और गुरु कभी भी अपने कर्मकांडी शिष्य को वर्जित भोज्य के लिए आग्रह करके अपनी अपकीर्ति कराना पसंद न करेगा। इस प्रकार यह हांडी का कार्यक्रम 1910 तक चला और फिर स्थगित हो गया, जैसा पूर्व में उल्लेख किया जा चुका है। दासगणु ने अपने कीर्ति द्वारा समस्त बम्बई प्रांत में बाबा की अधिक कीर्ति फैलाई। फलतः इस प्रांत से लोगों के झुंड के झुंड शिरडी को आने लगे और थोड़े ही दिन में शिरडी पीर पवित्र तीर्थ क्षेत्र बन गया। भक्तगण बाबा को नैवेद्य अर्पित करने के लिए नाना प्रकार के स्वादिष्ट पदार्थ लाते थे, जो इतनी अधिक मात्रा में एकत्र हो जाता था कि फकीर और भिखारियों को बांटने के बाद भी बच जाता था। नैवेद्य वितरण करने की विधि का वर्णन करने से पूर्व हम नाना साहेब चांदोरकर की उस कथा का वर्णन करेंगे, जो स्थानीय देवी देवताओं और मूर्तियों के प्रति बाबा की सम्मान भावना की द्योतक है। नाना साहेब द्वारा देव मूर्ति की उपेक्षा। कुछ व्यक्ति अपनी कल्पना के अनुसार बाबा को ब्राह्मण तथा कुछ उन्हें यवन समझा करते हैं, परंतु वास्तव में उनकी कोई जाति न थी। उनका और ईश्वर का केवल एक ही जाति थी। कोई भी निश्चयपूर्वक यह नहीं जानता होगा कि वे किस कुल में जन्मे और उनके माता पिता कौन थे। फिर उन्हें हिंदू या यवन कैसे घोषित किया जा सकता है? यदि वे यवन होते तो मस्जिद में सदैव धुनी और तुलसी वृंदावन ही क्यों लगाते और शंख घंटे तथा अन्य संगीत वाद्य क्यों बजने देते? हिंदुओं के विविध प्रभाव की विवेचनाओं को स्वीकार क्यों करते? या तो सच में यवन होते तो उनके कान क्यों खिंचे होते, छिदे होते और वे हिंदू मंदिरों का स्वयं जीर्णोद्धार क्यों करवाते? उन्होंने हिंदुओं की मूर्तियों तथा हिंदू देवी देवताओं की जरा सी उपेक्षा कभी सहन न करी। एक बार नाना साहेब चांदोरकर अपनी साड़ू साली के पति श्री बेनीवाल के साथ शिरडी आए। जब वे मस्जिद में पहुँचे, बाबा वार्तालाप करते हुए अनायास ही क्रोधित होकर कहने लगे, तुम दीर्घ काल से मेरे सानिध्य में हो, फिर भी ऐसा आचरण करते हो। नाना साहेब प्रथमा इन शब्दों का कुछ भी अर्थ न समझ सके, अतः उन्होंने अपना अपराध समझाने की प्रार्थना करी। प्रत्युत्तर में उन्होंने कहा कि तुम कब कोपर गाँव आए और फिर वहाँ से कैसे शिरडी आ पहुँचे? तब नाना साहेब को अपनी भूल तुरंत ज्ञात हो गई। उनका यह नियम था कि शिरडी आने के पूर्व वे कोपर गाँव में गोदावरी के तट पर स्थित श्री दत्त का पूजन किया करते थे, परंतु रिश्तेदार के दत्त उपासक होने के बाद भी इस पर विलंब होने के भय से उन्होंने दत्त को भी मंदिर जाने से हतोत्साहित किया और वे दोनों सीधे शिरडी चले गए। अपना दोष स्वीकार कर उन्होंने कहा कि गोदावरी में स्नान करते समय पैर में एक बड़ा कांटा चुभ जाने के कारण अधिक कष्ट हो गया था।
बाबा ने कहा, यह तो सिर्फ़ छोटा सा दंड है और उन्हें भविष्य में ऐसे आचरण के लिए सदैव सावधान रहने की चेतावनी दी। नैवेद्य वितरण। अब हम नैवेद्य वितरण का वर्णन करेंगे। आरती समाप्त होने पर बाबा से आशीर्वाद तथा उदी प्राप्त कर जब भक्तगण अपने अपने घर चले जाते, तब बाबा पर्दे के भीतर प्रवेश कर निम्बर के सहारे पीठ टेकर भोजन के लिए आसन ग्रहण करते थे। भक्तों की दो पंक्तियाँ उनके समीप बैठा करती थी। भक्तगण नाना प्रकार के नैवेद्य, पूड़ी, मांडे, पेड़ा, बर्फ़ी, बासुंदी, उपमा, सांजा, अम्बे मोहर, भात इत्यादि थाली में सजा सजा कर लाते। जब तक वे नैवेद्य स्वीकार न कर लेते, तब तक भक्तगण बाहर ही प्रतीक्षा करते थे। समस्त समस्त नैवेद्य एकत्रित कर दिया जाता, तब वे स्वयं भगवान को नैवेद्य अर्पण कर स्वयं ग्रहण करते थे। उसमें से कुछ भाग बाहर प्रतीक्षा करने वालों को शेष देकर भीते हुए बैठे भीतर बैठे हुए भक्त पा लिया करते थे। जब बाबा सबके मध्य में आ विराजते, तब वे दोनों पंक्तियों पर बैठे हुए भक्त तृप्त होकर भोजन किया करते थे। प्रायः श्यामा और निमोणकर से भक्तों की अच्छी तरह भोजन कराने और प्रत्येक की आवश्यकता का सावधानी पूर्वक ध्यान रखने को कहते थे। वे दोनों भी इस कार्य को बड़ी लगन और हर्ष से किया करते थे। इस प्रकार प्रत्येक ग्रास भक्तों को पोषक और संतोषदायक होता था। कितना मधुर, पवित्र प्रेम रसपूर्ण भोजन था वह, सदा मांगलिक और पवित्र। छाछ, मट्टे का प्रसाद। इस सत्संग में बैठकर एक दिन जब हेमाड पंत पूर्णतः भोजन कर चुके थे, तब बाबा ने उन्हें एक प्याला छाछ पीने को दिया। उसके श्वेत रंग से प्रसन्न तो हुए, परंतु उधर में जाने की जरा भी गुंजाइश न होने के कारण उन्होंने केवल दो घूटी पिया। उनका यह उपेक्षात्मक व्यवहार देखकर बाबा ने कहा कि सब पी जाओ, ऐसा सुअवसर अब कभी ना आ पाएगा। तब उन्होंने पूरी छाछ पी ली, किंतु उन्हें बाबा के सांकेतिक वचनों का मर्म शीघ्र विदित हो गया, क्योंकि घटना के थोड़े दिन पश्चात ही बाबा समाधिस्थ हो गए। पाठकों, अब हमें अवश्य ही हेमाड पंत के प्रति कृतज्ञ होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने तो छाछ का प्याला पिया, परंतु वे हमारे लिए यथेष्ट मात्रा में श्री साई लीला अमृत रूपी ज्ञान दे गए। श्री अनंत, श्री सदगुरु साईनाथ पर्णभस्तु शुभम भवतु।